Things you shouldn't do, ये चीजें कभी मत करना अगर आप Public Speaking में हो। सबसे पहला, read directly from notes. कभी भी अपने नोट से पढ़ के प्रेजेंटेशन मत देना।
पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ।
दूसरा, read directly from स्क्रीन। अगर आप स्लाइड प्रेजेंट कर रहे हैं तो उससे भी कभी भी पढ़ के अपनी प्रेजेंटेशन मत दीजिएगा।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
तीसरा आ जाता है turn back on the audience. जब भी, भी प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, अगर फ्रीडम टू वॉक है स्टेज पे,
दूसरों के बारे में।
इसका मतलब ये नहीं है कि आप audience को बैक दें।
कौन है ये लोग?
फोर्थ, Slouch और hands in the pockets. I do agree, कभी-कभी पॉकेट में हाथ रखना
नहीं नहीं नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।
कॉन्फिडेंस शो करता है, but with a slouchy posture, bend होके कभी भी पॉकेट्स में हाथ नहीं रखिए।
Are you stupid?
पांचवा पॉइंट है नो, um, आ, यू नोज और इस तरीके के और भी बहुत सारे Fillers होते हैं जो हम Public Speaking में हमें यूज नहीं करने चाहिए।
इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता।
सिक्स्थ, no Nervous Gestures. अगर आप नर्वस हो रहे हैं तो कभी भी ये जेस्चर्स मत कीजिएगा, बी रिलैक्स।
कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ?
Next, talk too fast.
So let's hear some new words.
अक्सर हम जब नर्वस होते हैं या हमें घबराहट हो रही होती है, हम बहुत जल्दी जल्दी बोलने की कोशिश करते हैं, तो ऐसा कभी नहीं करेंगे।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
Talk too Quietly, कभी भी बहुत धीरे धीरे मत बोलिएगा।
अगर मैं ही सब कुछ डिसाइड कर।
जब हम अक्सर धीरे धीरे बोलते हैं, it always shows that we are less confident और वी आर नर्वस। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching.
नहीं नहीं नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।